Hello friend, welcome to my YouTube channel online learning website G K Lucent Hindi दोस्तों आपका स्वागत है। भारतीय संविधान में आज हम लोग बात करें नगर पालिका के प्रकार। नगर पालिका के प्रकार में पहले बात करते हैं नगर पंचायत के। तो ऐसा ग्रामीण क्षेत्र जो नगर क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा है, नगर परिषद छोटे नगर क्षेत्र के लिए और नगर निगम बड़े नगर क्षेत्र के लिए। नोट, नगर निगम की स्थापना सर्वप्रथम मद्रास में उन्नीस सौ मद्रास में उन्नीस उनतीस सितंबर सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी को की गई थी। उन्नीस सौ सतासी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मद्रास में नगर निगम बनाने की अनुमति दी। महत्वपूर्ण शब्दावली। पहला, शून्यकाल। संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। यह बारह बजे प्रारंभ होता है और एक बजे दिन तक चलता है। शून्यकाल को का लोकसभा या राज्यसभा की प्रक्रिया तथा संचालन नियम में कोई उल्लेख नहीं है। इस काल अर्थात बारह बजे से एक बजे तक के समय को शून्यकाल के नाम समाचार पत्रों द्वारा दिया गया है। इस काल के दौरान सदस्य अविलंबनीय महत्व के मामले को उठाते हैं तथा उस पर तुरंत कार्रवाई कर, कर तो उस पर तुरंत कार्रवाई चाहते हैं। नोट, वर्तमान में शून्यकाल एक बजे से दो बजे तक चलता है। दूसरा, संसद का स्थगन। संसद सदन के स्थगन द्वारा सदन के कामकाज को विनिर्दिष्ट समय के लिए स्थगित कर दिया जाता है। यह कुछ घंटे, दिन या सप्ताह का भी हो सकता है, जबकि सत्रावसान द्वारा सत्र की समाप्ति होती है। विघटन केवल लोकसभा का ही हो सकता है, इससे लोकसभा का अंत हो जाता है। अनुपूरक प्रश्न। सदन के किसी भी सदस्य द्वारा अध्यक्ष की अनुमति से किसी विषय जिसके संबंध में उत्तर दिया जा चुका हो के स्पष्टीकरण हेतु अनुपूरक प्रश्न पूछने की अनुमति प्रदान की जाती है। पांचवा, तारांकित प्रश्न। जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे तारांकित प्रश्न कहा जाता है। तारांकित प्रश्नों का उत्तर मौखिक दिया जाता है तथा तारांकित प्रश्नों के अनुपूरक प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। इस प्रश्न पर तारा लगाकर अन्य प्रश्नों में इसका भेद किया जाता है। आंतरिक प्रश्न। जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य लिखित चाहता है उन्हें आतंकित प्रश्न कहा जाता है। आतंकित प्रश्न का उत्तर सदन में नहीं दिया जाता है और इन प्रश्नों के अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। सातवां, स्थगन प्रस्ताव। स्थगन प्रस्ताव पेश करने का मुख्य उद्देश्य किसी अविलंबनीय लोक महत्व के मामले की ओर सदन का ध्यान आकर्षित करना है। जब इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया जाता है, तब सदन अविलंबनीय लोक महत्व के निश्चित मामले पर चर्चा करने के लिए सदन की नियमित कार्य रोक देता है। इस प्रस्ताव को पेश करने के लिए न्यूनतम पचास सदस्यों की स्वीकृति आवश्यक है। आठवां, अल्प सूचना प्रश्न। जो प्रश्न आलम अविलंबनीय लोक महत्व का हो तथा जिन्हें साधारण प्रश्न के लिए निर्धारित दस दिन की अवधि से कम सूचना देकर पूछा जा सकता है, उसे अल्प सूचना प्रश्न कहा जाता है। संचित निधि या कंसोलिडेटेड फंड। संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में संचित निधि का प्रावधान है। संचित निधि से धन संसद में प्रस्तुत अनुदान मांगों के द्वारा ही व्यय किया जाता है। राज्यों को करों एवं शुल्कों में से उनका अंश देने के बाद जो धन बचता है निधि में डाल दिया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, नियंत्रक व महालेखा परीक्षक आदि के वेतन तथा भत्ते इसी निधि पर भारित होते हैं। दसवां, आकस्मिक निधि कॉन्टिजेंसी फंड। संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार भारत सरकार एक आकस्मिक निधि की स्थापना करेगी। इसमें जमा धनराशि का व्यय विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार किया जाता है। संसद की स्वीकृति के बिना इस मद से धन नहीं निकाला जा सकता। विशेष परिस्थितियों में राष्ट्रपति अग्रिम रूप से इस निधि से धन निकाल सकते हैं। ग्यारहवां, आधे घंटे की चर्चा। जिन प्रश्नों का उत्तर सदन में दिया गया हो और उन प्रश्नों से उत्पन्न होने वाले मामलों पर चर्चा लोकसभा के सप्ताह में तीन दिन बाद तथा सोमवार, बुधवार और शुक्रवार की बैठक के अंतिम आधे घंटे में की जा सकती है। राज्यसभा में ऐसी चर्चा किसी दिन जिसे जिसे सभापति नियत करे, सामान्यतः पाँच बजे से साढ़े पाँच बजे के बीच की जा सकती है। ऐसी चर्चा का विषय पर्याप्त लोक महत्व का होना चाहिए तथा विषय हाल के किसी तारांकित, अतारांकित या अल्प सूचना का प्रश्न रहा हो, जिसके उत्तर के किसी भी तथ्यात्मक मामले का स्पष्टीकरण आवश्यक है हो। ऐसी चर्चा को उठाने की सूचना कम से कम तीन दिन पूर्व दी जानी चाहिए। बारहवां, अल्पकालीन चर्चाएँ। भारत के इस प्रथा की शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी के बाद हुई। इसमें लोक महत्व के प्रश्न पर सदन का ध्यान आकर्षित किया जाता है। ऐसी चर्चा के लिए स्पष्ट कारणों सहित सदन के महासचिव की सूचना देना आवश्यक होता है। इस सूचना पर कम से कम दो अन्य सदस्यों के हस्ताक्षर होना भी आवश्यक है। तेरहवां, विनियोग विधेयक। विनियोग विधेयक में भारत के संचित निधि पर भारत भारित व्यय की पूर्ति के लिए अपेक्षित धन तथा सरकार के खर्च हेतु अनुदान की मांग शामिल होती है। भारत में संचित निधि में से कोई धन विनियोग विधेयक के अधीन ही निकाला जा सकता है।
चौथा, लेखानुदान। जैसे कि विदित है कि विनियोग विधेयक के पारित होने के बाद ही भारत के संचित निधि में से कोई रकम निकाली जा सकती है, किंतु सरकार को इस विधेयक के पारित होने से पहले भी रुपयों की आवश्यकता हो सकती है। अनुच्छेद 116 का के अंतर्गत लोकसभा लेखानुदान वोट ऑफ वोट ऑन अकाउंट पारित कर सरकार के लिए एक अग्रिम राशि मंजूर कर सकती है, जिसके बारे में बजट विवरण देना सरकार के लिए संभव नहीं है। पंद्रहवां, वित्त विधेयक यानी फाइनेंस बिल। संविधान के अनुच्छेद 112 वित्त विधेयक को परिभाषित करता है। जिन वित्तीय प्रस्तावों को सरकार आगामी वर्ष के लिए सदन में प्रस्तुत करती है, उन वित्तीय प्रस्तावों को मिलकर मिलाकर वित्त विधेयक की रचना होती है। समानता वित्त विधेयक उस विधेयक को कहते हैं जो राजस्व या व्यय से संबंधित होता है। संसद में प्रस्तुत सभी वित्त विधेयक धन विधेयकों नहीं हो सकते। वित्त विधेयक धन विधेयक या नहीं, इसे प्रमाणित करने का अधिकार केवल लोकसभा अध्यक्ष को है। सोलहवां धन विधेयक। संसद में राजस्व एकत्र करने तथा अन्य प्रकार के धन अन्य प्रकार से धन से संबंधित विधेयक को धन विधेयक कहते हैं। संविधान के अनुच्छेद 110 प्रथम के उपखंड का से छा तक उल्लेखित विषयों से संबंधित विधेयकों का धन विधेयक कहा जाता है। धन विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जाता है। धन विधेयक को राष्ट्रपति पुनः विचार के लौटा नहीं सकता है। सातवां, सत्रहवां अनुपूरक अनुदान। यदि विनियोग विधेयक द्वारा किसी विशेष सेवा पर चालू वर्ष के लिए व्यय किए जाने के लिए प्राधिकृत कोई राशि अपर्याप्त पाई गई जाती है या वर्ष के बजट में उल्लेखित ना की गई हो और किसी नई सेवा पर खर्च की आवश्यकता उत्पन्न हो जाती है तो राष्ट्रपति एक अनुपूरक अनुदान संसद के समक्ष पेश करवाएगा। अनुपूरक अनुदान और विनियोग विधेयक दोनों के लिए ही प्रक्रिया विविध की गई है। अठारहवां बजट सत्र। यह सत्र फरवरी के दूसरे या तीसरे सप्ताह के सोमवार को आरंभ होता है। इस बजट सत्र इसलिए कहते हैं कि इस सत्र में आगामी वित्तीय वर्ष का अनुमानित बजट प्रस्तुत, विचारित और पारित किया जाता है। सामूहिक उत्तरदायित्व अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगा। इसका अभिप्राय यह है कि वह अपने पद पर तब तक बनी रह सकती है जब तक उसे निम्न सदन अर्थात लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त है। लोकसभा का विश्वास खोते ही मंत्रिपरिषद को तुरंत पद त्याग करना होगा। बीसवां कटौती प्रस्ताव। सत्ता पक्ष द्वारा सदन की स्वीकृति के लिए प्रस्तुत अनुदान की मांगों में से किसी भी प्रकार की कटौती के लिए विपक्ष द्वारा रखे गए प्रस्ताव को कटौती प्रस्ताव कहा जाता है। सरकार की नीतियों की अस्वीकृति को दर्शाने के लिए विपक्ष द्वारा प्रायः एक रुपया की कटौती का प्रस्ताव किया जाता है, जिसका अर्थ है कि यह भी होता है कि प्रस्ताव मांग के मुद्दों का स्पष्ट उल्लेख किया जाए। इक्कीसवां, अविश्वास प्रस्ताव। अविश्वास प्रस्ताव सदन के विपक्षी विपक्षी दल के किसी सदस्य द्वारा रखा जाता है। प्रस्ताव के पक्ष में कम से कम पचास सदस्यों का होना आवश्यक है और प्रस्ताव प्रस्तुत किए जाने के दस दिन के अंदर इस पर चर्चा होना भी आवश्यक है। चर्चा के बाद अध्यक्ष मतदान द्वारा निर्णय की घोषणा करता है। बाईसवां, मूल प्रस्ताव। मूल प्रस्ताव अपने आप में संपूर्ण प्रस्ताव होता है जो सदन के अनुमोदन के लिए पेश किया जाता है। मूल प्रस्ताव को इस तरह से बनाया जाता है कि उससे सदन के फैसले की अभिव्यक्ति हो सके। निम्नलिखित प्रस्ताव मूल प्रस्ताव होते हैं। ए, पहला यानी राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव। बी, अविश्वास प्रस्ताव। इस प्रस्ताव के माध्यम से सदन का कोई सदस्य मंत्रिपरिषद में अपना अविश्वास व्यक्त करता है और यदि यह प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है तो मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। सी, लोकसभा के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष या राज्यसभा के उपसभापति के निर्वाचन के लिए या हटाने के लिए प्रस्ताव। डी, विशेषाधिकार प्रस्ताव। यह प्रस्ताव संसद के किसी सदस्य द्वारा पेश किया जाता है जब उसे यह प्रतीत होता है कि मंत्रिपरिषद के किसी सदस्य के संसद में झूठा तथ्य प्रस्तुत करके सदन के विशेषाधिकार का उल्लंघन किया गया है। तेईसवां, स्थाना स्थानपन प्रस्ताव। जो प्रस्ताव मूल प्रस्ताव के स्थान पर और उसके विकल्प के रूप में पेश किए जाते हैं उन्हें स्थानपन प्रस्ताव कहा जाता है। चौबीसवां, अनुषंगी प्रस्ताव। इस प्रस्ताव को विभिन्न प्रकार के कार्यों की अगली कार्रवाई के लिए नियमित उपाय के रूप में पेश किया जाता है। पच्चीसवां, प्रतिस्थापन प्रस्ताव। यह किसी अन्य प्रश्न पर विचार विमर्श के दौरान पेश किया जाता है। यदि कोई यदि कोई सदस्य किसी विधेयक पर विचार करने के प्रस्ताव के संबंध में प्रतिस्थापन प्रस्ताव पेश करता है। छब्बीसवां, संविधान संशोधन संशोधन प्रस्ताव। यह प्रस्ताव मूल प्रस्ताव में संशोधन करने के लिए पेश किया जाता है। सत्ताईसवां, अनियमित दिन वाले प्रस्ताव। जिस प्रस्ताव का अध्यक्ष द्वारा स्वीकार या अस्वीकार किया जा सकता है लेकिन उस प्रस्ताव पर विचार विमर्श के लिए कोई समय नियत नहीं किया जाता है उसे अनियमित दिन वाला प्रस्ताव कहा जाता है। अट्ठाईसवां, अध्यादेश। राष्ट्रपति या राज्यपाल संसद या विधानमंडल के सत्रावसान की स्थिति में आवश्यक विषयों से संबंधित अध्यादेश का प्रख्यापन होते हैं करते हैं। अध्यादेश के निहित विधि संसद या विधानमंडल के अगले सत्र की शुरुआत के छः सप्ताह के बाद प्रवर्तन योग्य नहीं रह जाती है यदि संसद अथवा विधानमंडल द्वारा उस, उसका अनुमोदन नहीं किया जा सकता है। उनतीसवां निंदा प्रस्ताव। निंदा प्रस्ताव मंत्रिपरिषद अथवा किसी एक मंत्री के विरुद्ध उसकी विफलता पर खेद अथवा रोष व्यक्त करने के लिए किया जाता है। निंदा प्रस्ताव में निंदा के कारण, कारणों का उल्लेख करना आवश्यक है। निंदा प्रस्ताव नियमानुसार है या नहीं इसका निर्णय अध्यक्ष करता है। बीस, तीसवां धन्यवाद प्रस्ताव। राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद संसद की कार्य मंत्रणा समिति की सिफारिश पर तीन चार दिनों तक धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा होती है। चर्चा प्रस्तावक द्वारा आरंभ होती है तथा उसके बाद प्रस्तावक का समर्थक बोलता है। इसे चर्चा में राष्ट्रपति के नाम का उल्लेख नहीं किया जाता है क्योंकि अभिभाषण के विषय वस्तु के लिए सरकार उत्तरदायी होती है। अंत में धन्यवाद प्रस्ताव मतदान के लिए रखा जाता है और उसे स्वीकृत किया जाता है। विश्वास प्रस्ताव बहुमत का समर्थन प्राप्त होने के संदेह होने की स्थिति में सरकार द्वारा लोकसभा में विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है। इस प्रस्ताव का उद्देश्य यह सिद्ध करता करना होता है कि सदन का बहुमत उसके साथ है। विश्वास प्रस्ताव के पारित न होने की दशा में सरकार को त्यागपत्र देना आवश्यक हो जाता है। बत्तीसवां बैक बेंचर। सदन के आगे स्थान प्रायः मंत्रियों, सदन संसदीय सचिवों तथा विरोधी दल के नेताओं के लिए आरक्षित रहते हैं। गैर सरकारी सदस्यों के पीछे का स्थान नियत रहता है। पीछे बैठने वाले सदस्यों को बैक बेंचर कहा जाता है। बुलेटिन। बुलेटिन यह संसदीय प्रक्रिया है जिसमें सभी मांगों को जो नियत तिथि तक न निपटाई गई हों, बिना चर्चा के ही मतदान के लिए रखा जाता है। थर्टी फोर काकस। किसी राजनीतिक दल अथवा गुट के प्रमुख सदस्यों की बैठक को काकस कहते हैं। इन्हें इन प्रमुख सदस्यों द्वारा तय की नीतियों में से पूरा दल संचालित होता है। त्रिंशुक संसद। आम चुनाव में किसी भी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत न मिलने की स्थिति में त्रिंशुक संसद की रचना होती है। त्रिंशुक संसद की स्थिति में दल बदल जैसे कुरूप कुरूपवर्तियों का प्रोत्साहन मिलता है। देश की नौवीं और दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं लोकसभा की यही स्थिति रही है। छत्तीसवां नियम वन नाइन्टी थ्री। इस नियम के अंतर्गत सदस्य अत्यावश्यक एवं अविलंबनीय विषय पर तुरंत अल्पकालिक चर्चा की मांग कर सकते हैं। यह नियम उन्नीस सौ तिरपन में ईस्वी में बनाया गया था। इससे सदन की नियमावली में अविलंब चर्चा के लिए स्थगन प्रस्ताव के अतिरिक्त अन्य कोई साधन सदस्यों के पास ना था, इसलिए यह नियम बनाया गया। इसके अंतर्गत सदस्य किसी भी सार्वजनिक महत्व के अवलंबनीय विषय पर अल्पकालिक चर्चा के लिए नोटिस दे सकते हैं। यह चर्चा किसी भी प्रस्ताव में माध्यम से नहीं होती है। इसका कारण चर्चा के अंत में सदन में मत विभाजन नहीं होता है। केवल सभी पक्ष के सदस्यों को संबद्ध विषय के पर ही अपने विचार प्रकट करने का अवसर मिलता है।
सैंतीसवां, न्यायिक पुनर्वलोकन। भारत के न्यायपालिका को न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति प्राप्त है। न्यायिक पुनर्वलोकन के अनुसार न्यायालयों को यह अधिकार प्राप्त होता है कि यदि विधानमंडल द्वारा पारित की गई विधियों अथवा कार्यपालिका द्वारा दिए गए आदेश संविधान के प्रतिकूल है तो वे इन्हें निरस्त वे इन्हें निरस्त घोषित कर सकते हैं। अड़तीसवां, गणपूर्ति यानी कोरम। सदन के किसी बैठक के लिए गणपूर्ति अध्यक्ष सहित कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग होगी। बैठक शुरू होने के पूर्व यदि गणपूर्ति नहीं है तो गणपूर्ति घंटी बजाई जाती है। अध्यक्ष तभी पीठासीन होता है और तब गणपूर्ति हो जाती है। प्रश्नकाल थर्टी नाइन प्रश्नकाल। दोनों सदनों में से प्रत्येक बैठक के प्रारंभ में एक घंटे तक प्रश्न किए जाते हैं और उनके उत्तर दिए जाते हैं। इस प्रश्नकाल कहा जाता है। इसे प्रश्नकाल कहा जाता है। प्रश्नकाल के दौरान सदस्यों को सरकार के कार्यों पर आलोचन प्रत्यालोचन का समय मिलता है। इसके दो लाभ हैं। एक तो सरकार जनता की कठिनाइयों एवं अपेक्षाओं के प्रति सजग रहती है और दूसरा, इसके दौरान सरकार अपनी नीतियों एवं कार्यक्रमों की जानकारी सदन को देती है। चालीसवां, दबाव समूह यानी प्रेशर ग्रुप। व्यक्तियों के ऐसे समूह जिनके हित सम्मान होते हैं, दबाव समूह कहे जाते हैं। ये ग्रुप अपने हित के लिए शासन तंत्र पर विभिन्न प्रकार के दबाव बनाते हैं। पंगु सत्र फोर्टी वन यानी लैम डक सेशन। एक विधानमंडल के कार्यकाल की समाप्ति तथा दूसरे विधानमंडल के कार्यकाल की शुरुआत के बीच काल में संपन्न होने वाले सत्र को पंगु सत्र कहा जाता है। यह व्यवस्था केवल अमेरिका में है। बयालीसवां, सचेतक व्हिप यानी राजनीतिक दल के अनुशासन बनाए रखने के लिए सचेतक या नियुक्ति प्रत्येक संसदीय दल द्वारा की जाती है। किसी विषय विशेष पर मतदान होने की स्थिति में सचेतक अपने दल के सदस्यों का मतदान विशेषक निर्देश देता है। सचेतक के निर्देशों के विरुद्ध मतदान करने वाले सदस्य के विरुद्ध दल बदल विरोध कानून के अंतर्गत कार्रवाई की जाती है। Thanks for watching and sharing.